आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे JAMIA MILLIAislamia के entrance exam paper code B पचपन के बारे में। देखिए, जो JAMIA MILLIAislamia का पेपर कोड बी पचपन है, इसमें आपके तीन सब्जेक्ट के कंबाइंड पेपर होंगे, SOCIOLOGY, PSYCHOLOGY और GEOGRAPHY। इन तीनों के यानी कि आपको एक ही पेपर देना है और उस एक पेपर से आप इन तीनों सब्जेक्ट में एडमिशन लेने के लिए आप लोग एलिजिबल हो जाएंगे। इसका पेपर कब होगा आपका? 18 जून 2022 को है, तीन, साढ़े तीन से पाँच के बीच में, यानी आपको टोटल डेढ़ घंटा आपको मिलेगा पेपर सॉल्व करने के लिए। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लें तो ये आपको SOCIOLOGY में लेना हो, PSYCHOLOGY में, GEOGRAPHY में। बी पचपन में आपको किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना हो, आपके मिनिमम मार्क्स ट्वेल्थ क्लास या फिर इसके इक्विवेलेंट में फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए मिनिमम, फाइव सब्जेक्ट के एवरेज, यानी कि फोर या थ्री, फाइव सब्जेक्ट के मिला के। इससे कम होगा तो आप एलिजिबल नहीं हैं। इसके बाद सर ये बी ए बी एस सी क्या है? देखिए, अगर आपने ट्वेल्थ क्लास साइंस से की है तो आपको बी एस सी GEOGRAPHY मिलेगा। अगर आपने ट्वेल्थ क्लास आर्ट्स या कॉमर्स किया है तो आपको बी ए GEOGRAPHY। देखिए, इन दोनों की जो पढ़ाई होगी बी ए और बी एस सी GEOGRAPHY में कोई डिफरेंस नहीं है, पढ़ाई सेम, आपके स्कूल कॉलेज के टीचर भी सेम, सब चीज़ सेम है, बस अंतर ये रहेगा डिग्री भी लिखा रहेगा। आप अगर साइंस से करके आए तो आपको बी एस सी GEOGRAPHY मिलेगा, अगर आप आर्ट्स या कॉमर्स से करके आए तो आपको बी ए GEOGRAPHY मिलेगा, बस इतना ही अंतर है। बाकी इनमें पढ़ाई में कोई अंतर नहीं है। लैब लगेगा दोनों का लगेगा, नहीं लगेगा दोनों का नहीं लगेगा, सब चीज़ दोनों का सेम है। ये एलिजिबिलिटी की बात हो गई। अब हम लोग बात कर लेते हैं सीट। देखिए, SOCIOLOGY में है फोर्टी टू सीट है, PSYCHOLOGY में भी फोर्टी टू है और GEOGRAPHY में है सिक्सटी सीट है। सबसे ज़्यादा सीट किसमें? GEOGRAPHY में है। आपको देखिए फीस की बात कर लें हम लोग तो SOCIOLOGY में बहत्तर सौ, PSYCHOLOGY में भी बहत्तर सौ है और GEOGRAPHY है इसमें आपका अठहत्तर सौ फीस है। ये है आपका फीस का स्ट्रक्चर। अब ये तो हम लोगों ने सीट जान ली कि भाई SOCIOLOGY में बयालीस है, PSYCHOLOGY में बयालीस है और GEOGRAPHY में साठ है। अब इन सीटों का जो फिफ्टी परसेंट सीट होगा वो रिजर्व होता है मुस्लिम के लिए, जितने भी सीट है इनमें सिक्सटी सीट है तो तीस सीट मुस्लिम के लिए रिजर्व है, इसमें इक्कीस सीट मुस्लिम के लिए रिजर्व है, फिफ्टी परसेंट मुस्लिम रिजर्वेशन है। अब इसमें बात करें कि सर ये तो हमारी ये बात हो गई, अब हम इस एग्जाम को क्रैक कैसे करें। देखिए इसमें जो आपका आते हैं टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होते हैं आपके सौ होते हैं, वो सब कैसे क्वेश्चन आते हैं? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं। इसके देखिए तीन पार्ट्स में आप डिवाइड कर लीजिए, एक आपका इंग्लिश पार्ट्स हो गया, एक आपका रीजनिंग पार्ट्स हो गया और एक आपका हो गया जी एस जी के वाला पार्ट्स। इसके लिए क्या करें हम लोग, देखिए जीएस वगैरह के लिए आपको सबसे जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो आपके आएंगे जीएस जी के सी एस ए आएंगे। इनके लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ टॉपिक्स हैं वो है, जैसे कि आप लोग फंडामेंटल राइट्स पढ़ लीजिए, फंडामेंटल राइट्स। दूसरा आप लोग ये देख लीजिए national and international days, international days.
क्या क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं? Fundamental rights, rights, fundamental rights हो गया आपका, नेशनल एंड इंटरनेशनल डेज हो गया, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट हो गया, सोलर सिस्टम हो गया, स्पोर्ट्स एंड अवार्ड्स हो गया, और कुछ लोगों के जो उपनाम जो होते हैं वे हो गए आपके। इसी तरह से आप लोगों को नेशनल पार्क्स के बारे में पढ़ लेना है, नेशनल पार्क्स के बारे में भी सवाल आ जाते हैं ये जो है, और कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में भी सवाल आ जाता है, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट बता दिया मैं आप लोगों को। तो ये सब जो है कुछ जीएस वगैरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। करंट अफेयर में वही पर है जो इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ होता है उसको पर है। कॉन्स्टिट्यूशन मैंने पूछ लेता है कि, आ, कि गठन कब हुआ, और फिर इसी तरह in first Indian, first Indian largest small, यानी भारत में सबसे लंबा सबसे छोटा, ये, ये सवाल भी आपके आ जाते हैं। ठीक, तो ये तो इसके लिए हो गए, ये जी एस जी के वगैरह के लिए हो गया। अब हम बात करते हैं रीजनिंग की। देखिए रीजनिंग के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आते हैं आपके, वो आपका हो गया डायरेक्शन हो गया, direction, time and work, number series, alphabetic series, coding and decoding, तो ये सब रीजनिंग के टॉपिक्स इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गए। अब बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में आपको सिनोनिम पढ़ लेना है, synonym, antonym, one word substitution, idiom and phrases, यही सब चीज, और वो प्रीपोजिशन, ये सारी चीज़ें। देखिए ये जो टॉपिक्स बताया मैंने आपको, ऐसा नहीं कि आप इतना ही पढ़ेंगे तो आपका एग्जाम निकल जाएगा, लेकिन हाँ इतना तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा अगर आपको इनमें बी, बी पचपन का कोर्स क्लियर कर, अब इस कोर्स को क्लियर करना है तो आपको इतना मिनिमम पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी आपको, जिसके लिए आपको ना कम से कम तीन चार साल का पेपर सॉल्व कर लेंगे तो आपको सही से आइडिया लग जाएगा। लेकिन देखिए इतना तो आपको मिनिमम पढ़ना ही पड़ेगा, इसके अलावा भी कैसा चीज़ पढ़नी। अब इतना पढ़ लेते हैं तो इसे समझ लीजिए आपका more than fifty percent marks आ सकता है, आ जाएगा आराम से इतना पढ़ लेंगे। अब देखिए इसमें हम लोगों ने बात किया, सिलेबस की बात कर ली हम लोगों ने, क्या क्या एग्जाम में आता है, कितने मार्क्स के होते हैं और कितने सीट हैं, सारी डिस्कस कर ली हम लोगों ने। फिर भी अगर आप लोगों को कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट करके पूछें, आपके हर कमेंट का आपको जवाब दिया जाएगा। ठीक है, धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।